हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorial में। और फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से जाइए और सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे वीडियो आपको डेली अपलोड होते रहते हैं। तो चलिए आज हम देखते हैं साइंस के कुछ क्वेश्चन। बीस क्वेश्चन होंगे बस, मैं सबकी तरह दो सौ, पाँच सौ, सौ का सीरीज नहीं लाती हूँ, बीस ही क्वेश्चन होंगे लेकिन इम्पॉर्टेंट होंगे। तो पहला है हमारा, फूलों का रंग कौन सी गैस उड़ा देती है? मतलब वो कौन सी गैस है जो फूलों का रंग उड़ा देती है? तो वो है क्लोरीन। ठीक है, फिर है हमारा कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग किया जाता है। तो जब जो कृत्रिम वर्षा होती है उसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है? Silver iodide. Pencil का लेड किसका बना होता है? तो ये तो सबको पता है, ग्रेफाइट का बना होता है। और उसको अगर हम बोर्ड में टच कराएं तो उसमें लाइट भी आती है। फिर है आतिशबाजी में नीला रंग किस कारण से होता है? तो तांबा के कारण। आतिशबाजी में पीला रंग किस कारण से होता है? तो वो होता है हमारा सोडियम के कारण। फिर हमारा सिक्स नंबर है, पॉलीथीन बनाने में किसका प्रयोग होता है? तो पॉलीथीन बनाने में इथिलीन का प्रयोग होता है। फिर है नॉन स्टिक बर्तनों के ऊपर परत किसकी बनी होती है? नॉन स्टिक बर्तन होती है ना, जिसमें हम अगर कुछ भी बनाते हैं तो वो उसमें जलता या फिर जलता वलता नहीं है, तो उस पर टेफ्लॉन की परत चढ़ी होती है। फिर है हमारा मूत्र का रंग जो है वो पीला किस कारण से होता है? तो ये होता है यूरोक्रोम के कारण। फिर आता है हमारा सोडा वाटर बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोडा वाटर बनाने में कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग किया जाता है। फिर है किस गैस को मृदा गैस भी कहा जाता है? तो जीनॉन को हम मृदा गैस कहते हैं। येलो केक किसे कहा जाता है? येलो केक कहा जाता है यूरेनियम ऑक्साइड को। कैलोरीमीटर किस धातु का बना होता है? तो कैलोरीमीटर भी हमारा तांबा का बना होता है। कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? जो हमारे कैप्सूल आते हैं उसमें जो ऊपर जो हमें लगता है कि प्लास्टिक टाइप का है वो किसका होता है? वो स्टार्च का होता है। फिर है अंडे का आवरण किसका बना होता है? तो अंडे पे जो आवरण होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का होता है। पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो पीतल तांबा और जस्ता की मिश्र धातु है। सोडियम का सबसे अधिक पाए जाने वाला लवण है तो NaCl है। सोना चांदी के शुद्धिकरण में किस अम्ल का प्रयोग होता है? तो किसका होता है? नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग होता है। ध्यान दीजिएगा आप लोग। गोल क्रांति का संबंध किससे है? तो गोल क्रांति का संबंध है आलू से। और एक दिन हम आपको क्रांति का भी वीडियो अपलोड कर देंगे। मक्का किसका स्रोत है? मक्का है स्टार्च का।
मक्खन किसका स्रोत है? तो मक्खन हमारा वसा का स्रोत है। तो फ्रेंड्स, ये हो गए आज के कुछ क्वेश्चन। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।